कोरोना वायरस की दूसरी लहर ने हमारी सारी तैयारियों की पोल पट्टी खोल के रख दी है। अस्पतालों में बेड और दवा तो दूर, ऑक्सीजन भी मिलना काफी ज्यादा मुश्किल हो रहा है और कई जाने तो ऑक्सीजन की कमी के कारण से जा रही है, चाहे वो कोरोना के मरीज हो या ना हो। हालत तो इतनी गंभीर है कि हमारे देश की सरकार को अब विदेशी मार्केट में जाकर ऑक्सीजन की सप्लाई करना पड़ रही है। इसी बीच में एक सवाल आता है कि अगर ऑक्सीजन की हमारे देश में इतनी ही कमी है तो हवा को सिलेंडर में भरकर मरीजों को क्यों नहीं दी जाती? आखिर हवा में भी तो ऑक्सीजन ही है ना। और दूसरा एक सवाल है कि आखिर ये मेडिकल ऑक्सीजन होती क्या है और ये बनाई कैसे जाती है? तो इस वीडियो में इन्हीं सवालों का जवाब आपको मिलने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखना। लेकिन हाँ, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करके जाना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लाता रहता हूँ। Welcome to news burner. जैसे कि आपको पता है कि हमारे आसपास की मौजूद हवा में इक्कीस परसेंट तक ऑक्सीजन और अठहत्तर परसेंट तक नाइट्रोजन गैस होती है और बाकी की एक परसेंट में कार्बन डाइऑक्साइड, नियॉन और हीलियम जैसी और भी कई गैसेस होती है। और हवा में मात्र इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन होने के कारण ही मरीजों को डायरेक्ट हवा के संपर्क में नहीं लेके जाया जा सकता, इसलिए उनको मेडिकल ऑक्सीजन चढ़ाई जाती है। लेकिन ये मेडिकल ऑक्सीजन क्या होती है और ये बनाई कैसे जाती है, तो चलिए इसको भी समझते हैं। तो देखिए, मेडिकल ऑक्सीजन कोई अलग केमिकल प्रोसेस करके नहीं बनाई जाती है, ये हमारे आसपास की मौजूद शुद्ध हवा से ही ऑक्सीजन को अलग करके बनाई जाती है। तो चलिए समझते हैं कि ये ऑक्सीजन किस तरह से बनाई जाती है और कितना उपयोग इसका होता है। तो ऑक्सीजन बनाने की सबसे पहली प्रोसेस में हमें एयर सेपरेशन एंड फिल्टर करना पड़ता है। सीधी भाषा में बताऊं तो हवा को हाई प्रेशर में इकट्ठा करके उसे फिल्टर करना पड़ता है ताकि उसमें से धूल और नमी के कण आसानी से निकल सके। अब इस शुद्ध हवा को इसके फ्रीजिंग पॉइंट तक ठंडा किया जाता है। वैसे फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि पानी को ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करने पर वो बर्फ बन जाती है और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर ये भाप बन जाती है, तो इसे हम फ्रीजिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। तो वैसे ही हमारे हवा में आसपास जो भी गैसेस है सबका एक फ्रीजिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो ऑक्सीजन बनाने की कंडीशन में ऑक्सीजन का फ्रीजिंग पॉइंट होता है minus one eighty three degree Celsius, यानी कि minus one eighty three degree Celsius तक ठंडा करने पर ऑक्सीजन गैस भी लिक्विड बन जाती है। और इसी प्रोसेस के थ्रू हम हवा में से ऑक्सीजन को लिक्विड फॉर्म में अलग निकाल लेते हैं। लेकिन एक बात आती है कि मान लो ये ऑक्सीजन बन तो गई, लेकिन ये लिक्विड ऑक्सीजन डायरेक्ट अस्पतालों तक कैसे पहुंचती है, इसकी प्रोसेस क्या है, तो चलिए वो भी बता देता हूँ। मैन्युफैक्चरर्स ये लिक्विड ऑक्सीजन को अपने बड़े बड़े टैंकर्स में स्टोर करके रखते हैं और वहां से बेहद ठंडे रहने वाले क्रायोजेनिक टैंकर से डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास भेजते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर्स ये लिक्विड ऑक्सीजन को गैस में कन्वर्ट करके सिलेंडर्स में भेजते हैं और ये सिलेंडर फिर धीरे धीरे वेंडर्स के पास, सप्लायर्स के पास और अस्पतालों में पहुंच जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि एक ऑक्सीजन किस तरह से बनाई जाती है और किस तरह से ये अस्पतालों में पहुंचाई जाती है। और अगर आपको कोई भी इसमें और कुछ भी जानना हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और दूसरी बात, ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं लाता रहता हूँ और जिसके बारे में कोई बात नहीं करता उसके बारे में NEWS BURNER बात करता है और वही बात करता है जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और वीडियो पे बने रहना। मिलते हैं।